देखो बच्चों, हम रियल नंबर REAL ANALYSIS का फर्स्ट चैप्टर कर रहे थे, उसमें कॉम्प्लेक्स तो हो ही चुका था, और इसके अंदर भी हम शायद दूसरी वीडियो दिखे, शायद तीसरी है, तीसरी वीडियो है ये, चौथी वीडियो है। और इससे पहले वाली वीडियो में हम बाउंडेड की बात कर रहे थे, अब बाउंडेड अबव की, और इसमें अब बात करेंगे हम बाउंडेड बिलो की। तो बाउंडेड बिलो बिल्कुल उसका उल्टा है बाउंडेड अबव का। पहले एक बार इसे पढ़ लीजिए जो लिखा हुआ है यहाँ पर। एस कोई नॉन एम्प्टी सबसेट है रियल नंबर्स का। जो भी यहाँ पे एस वेस लेंगे हम, वो सब ध्यान रखना, वो सबसेट रियल नंबर के ही हैं, चाहे यहाँ पर लिखा हो ना लिखा हो। S is said to be bounded below, S को बाउंडेड बिलो कहा जाएगा अगर एक रियल नंबर के वन ऐसा मिल जाए। हमने कहा यहाँ पे एक रियल नंबर मिल जाए के वन, जरूरी नहीं वो एस में से लेना, नहीं, कहीं से भी हो, बस हो रियल नंबर, और जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करता हो। एक्स की वैल्यू हमेशा के वन से बड़ी हो या बराबर हो। अब ये एक्स कहां से आ गया, तो लिखा for all x belongs to S, तो जो एक्स है वो एस का एलिमेंट है। तो भले ही यहाँ एक्स लिखा हो तो यहाँ एक एलिमेंट की बात नहीं की जा रही, यहाँ कही जा रही है फॉर ऑल की। तो एक्स के सभी एलिमेंट के वन से बड़े या बराबर होने चाहिए। हो सकता है कुछ बराबर हो और कुछ बड़े हो, तो कोई बात नहीं। तो अगर ऐसा कोई रियल नंबर तुम ढूंढ देते हो तो ऐसे सेट को बाउंडेड बिलो सेट कहते हैं, और इस नंबर को Lower Bounds कहा जाता है इस सेट का। अगर तुम्हें कभी भी एक Lower Bounds मिल जाए तो उससे जितने भी छोटे नंबर होंगे वो ऑब्वियसली अपने आप ही सारे Lower Bounds उस सेट के बन जाएंगे। ये बात मैंने नीचे लिखी है। एक एग्जाम्पल दिया चित्र के अनुसार। एक बार पहले हम बाउंड अबव की बात कर लें, जिससे ध्यान से जाए वो क्या था, बाउंडेड बिलो की बात तो बाद में करेंगे। इसे मैं यहां थोड़ी देर के लिए हटा देता हूं और बाउंडेड अबव पर आते हैं थोड़ी देर के लिए बस। देखिए, मैंने कल तुम्हें समझाया था कि जैसा कोई सेट दिया और उसके अंदर एलिमेंट दिए वन थ्री फोर, बस तीन एलिमेंट दिए, केवल तीन एलिमेंट, और तुमसे कहा जाएगा कि ये बाउंडेड अबव है या नहीं, तो तुम्हें एक रियल नंबर ऐसा बताना है जो ए के सभी एलिमेंटों से बड़ा या बराबर हो, कोई भी रियल नंबर, मतलब इन सबसे बड़ा हो या बराबर हो, कुछ के बराबर हो, तो ऐसा कोई भी नंबर, हम ये नहीं कह रहे इनमें चुनो, नहीं, तुम अलग से बता सकते हो। कोई कह लेंगे तो पचास है, हाँ बिल्कुल सही बात है, पचास वन से भी बड़ा है, थ्री से भी बड़ा है, फोर से भी, तो ये नंबर ऐसा मिल गया तो समझ जाइए ये सेट कहलाएगा बाउंडेड अबव, ठीक है, इसके ऊपर भी कोई और है ये नंबर, तो ये बाउंडेड अबव कहलाएगा। तो इस नंबर को क्या बोलेंगे, Upper Bounds बोलेंगे इस सेट का, कि ऊपर से ऐसा बाउंड कर रहा है, सही है। लेकिन Upper Bounds कभी यूनिक नहीं होते, Upper Bounds बहुत सारे होते हैं। जैसे तुमने पचास बता दिया, पचास से बड़े नंबर अपने आप ही इसके Upper Bounds बन जाएंगे, क्योंकि इस सेट के सारे नंबर साठ से भी कम है, सत्तर से कम है, इकहत्तर से भी कम है, लेकिन इससे और भी तो है और Upper Bounds, जैसा कि चार, चार लीजिए। चार पहले वन से बड़ा है, दूसरे से बड़ा है, तीसरे के बराबर है, तो चलेगा ये भी, तो ये भी इस सेट का Upper Bounds है। कोई कहने लगा 4.5, हाँ ये भी Upper Bounds है। तो किसी सेट के यदि Upper Bounds एक मिल गया तो फिर समझ जाइए बहुत सारे मिल जाएंगे। और इन्हें शॉर्टकट मैंने तुम्हें क्या बताया था, इस सेट को रियल लाइन पर दिखा लो, यहाँ वन है और यहाँ थ्री है और यहाँ फोर है, तो ए के जो एलिमेंट है वो यहां से यहां तक फैले हुए हैं बस। तो इस सेट के राइट में देखो, राइट में इस साइड में देखो, जितने भी नंबर इधर लिखे हुए हैं वो इस सेट के सारे ही Upper Bounds होंगे, चाहे इधर एक लाख लिखा हुआ है, कुछ भी लिखा हुआ है, ये सब इसके Upper Bounds है। अब Lower Bounds में क्या करना है, बाउंडेड बिलो में क्या करना है, अब तुम्हें लेफ्ट में देखना है, लेफ्ट साइड में क्या इधर कोई real number है जिस नंबर से इस सेट के सारे एलिमेंट, इस सेट के सारे एलिमेंट बड़े हों, तो ऐसे तो बहुत सारे नंबर है, जीरो भी है, जीरो से भी सारे बड़े हैं एक एलिमेंट। हाँ, तो फिर अगर तुमने एक भी नंबर ऐसा ढूंढ दिया तो इस सेट को कहेंगे बाउंडेड बिलो सेट, और उस नंबर को कहेंगे इस सेट का Lower Bounds, नीचे से बाउंड करने वाला। समझ में आ गई बात तुम्हें? इसके अलावा बताइए, जीरो के अलावा और कितने होंगे? जीरो से छोटे तो सारे ही होंगे, माइनस वन माइनस टू ये सारे ही इस सेट के लिए Lower Bounds है, लेकिन और भी होगा, वन भी होगा, वन भी ले सकते हो। क्यों? क्योंकि वन पहले वाले के तो बराबर है, लेकिन दूसरे से छोटा है, तीसरे से छोटा है, तो हम कहते हैं बराबर हो या छोटा हो कोई दिक्कत नहीं है एक एलिमेंटों से, समझ रहे हो तुम? तो कुछ के बराबर है कोई दिक्कत नहीं है, कुछ से छोटा है चल जाएगा, सही है। तो यहां पर वन भी इस सेट का Lower Bounds है, और वन से छोटे जो भी होंगे इस साइड में वो सारे ही Lower Bounds है। आगे बात समझ में? तो ऐसा यदि किसी सेट के Lower Bounds मिल जाते हैं तो उस सेट को बाउंडेड बिलो सेट कहते हैं, और उस नंबर को उस सेट का Lower Bounds कहते हैं। यही बात यहां पर लिखी हुई है, मैंने एग्जाम्पल भी दिए यहां पर, ध्यान से देखिए। एक मैंने सेट दिया यहां पर, नाम रख देता हूं मैं एस, उसके अंदर मैंने कहा कि भाई real numbers लेने हैं, लेकिन वे real number लेने हैं जिनमें माइनस दो भी है, दो से बड़ा भी है, ये माइनस दो से बड़ा भी है, दो भी है और दो से छोटे भी है, ये नंबर लेने हैं। और इस सेट के सारे एलिमेंट मैंने रेड से दिखाए, रेड से ये रे यहां तक के, ये यहां से यहां तक के सारे एस के एलिमेंट हैं। अब तुम्हें देखना कि ये सेट बाउंडेड बिलो है या नहीं है, तो इस सेट के लेफ्ट में देखना है, कहां देखना है? लेफ्ट में। अगर तुम्हें राइट ढूंढने होते हैं तो कहां ढूंढने होते हैं? वो सॉरी Upper Bounds ढूंढने होते हैं तो राइट में ढूंढो, वरना लेफ्ट में देखो। ठीक है, अगर लेफ्ट में एक भी नंबर दिखाई दे रहा है इस साइड में, लेकिन यहां पर तो इनफाइनाइट है लेफ्ट में, तो तो एक भी हम करें, एक भी मिल गया तो समझ जाओ ये बाउंडेड बाउंडेड बिलो सेट है, इसके नीचे है कोई। और इधर कोई नंबर मिल गया राइट में तो समझ जाओ ये बाउंडेड अबव भी है। तो यदि इस एग्जांपल की देखा जाए तो ये सेट ऐसा सेट है जो बाउंडेड अबव भी है और बाउंडेड बिलो भी है। तो एक आधा Upper Bounds बताओ देखकर चित्र में, फोर फाइव सिक्स, सबसे छोटा Upper Bounds कौन सा वैसे?
Four five
टू, बहुत बढ़िया। और Lower Bounds देखना कौन सा इनमें, minus eight, minus seven, minus six, सारे Lower Bounds है। तो सबसे बड़ा कौन सा Lower Bounds में सबसे बड़ा बताओ कौन सा, छोटा नहीं करें, छोटे तो ये फैलते ही जाएंगे देखो, माइनस टू सबसे बड़ा Lower Bounds है, और अपर बाउंडों में सबसे छोटा जो Upper Bounds है वो टू है।
minus
समझ में आ गई बात तुम्हें? ठीक बात। तो इस एग्जाम्पल को यदि हम ध्यान से देखें यहाँ पर, तो जो मैंने यहाँ ब्लू दिखाया, ब्लू का इधर को मैंने एरो लगा दिया कि इधर को जितने भी ये नंबर हैं ये ब्लू वाले सारे के सारे, देखो टू भी लिया मैंने उसमें अंदर, ब्लू टू से स्टार्ट करा हमने, टू भी, और इधर के सारे नंबर इस सेट के Lower Bounds हैं। समझ में आ गई बात तुम्हें? तो यदि कोई पूछने लगा इसके Lower Bounds बताइए, तो तुम यहाँ लिखोगे Lower Bounds. एक मिनट में कलर चेंज कर लेता हूं। Lower Bounds, Lower Bounds क्या है? एस के, तो बहुत सारे हैं, इनफाइनाइट हैं। सबसे बड़ा तो है माइनस टू, फिर माइनस थ्री, फिर माइनस थ्री पॉइंट फाइव, माइनस के सेवन। ये नहीं कह रहा कि मैं माइनस के तीन चार पांच ही चलेंगे, नहीं, पॉइंट में ले लो, रियल नंबर होना चाहिए बस। सेवन, माइनस के सेवन, माइनस के पचास, माइनस के एक लाख, माइनस के कुछ भी ले लो, ये सारे ही इसके Lower Bounds है। और इनमें सबसे बड़ा कोई कहने लगा तो वो माइनस टू है। तो Lower Bounds में सबसे बड़ा तो ढूंढ सकते हो तुम, लेकिन Lower Bounds में तुम सबसे छोटा नहीं ढूंढ सकते, क्योंकि ये तो देखो बढ़ते जाएंगे माइनस इन्फिनिटी की ओर। और अपर बाउंडों में कोई कहने लगा तो अपर बाउंडों में केवल तुम सबसे छोटा Upper Bounds ढूंढ सकते हो, सबसे बड़ा नहीं ढूंढ सकते, क्योंकि इधर को बढ़ते जाइए बढ़ते जाइए, करोड़ पे पहुंच जाइए, दस करोड़ पे पहुंच जाइए, वे सभी नंबर इस सेट के लिए Upper Bounds है। अरे Upper Bounds का मतलब ये समझ लो मालदार, इस सेट से जो मालदार हैं बस वे सारे Upper Bounds है, और जो इस साइड से गरीब हैं वो Lower Bounds है। कहते नहीं लोग जो है अपने से तुम्हें अमीर देखना तो ऊपर को निगाह उठा के देखो, बहुत मिल जाएंगे अमीर, और अपने से गरीब देखना तो अपने नीचे को निगाह उठा के देखो, बहुत सारे गरीब मिल जाएंगे। इसका मतलब तुम कैसे हुए? तुम हुए बाउंडेड, जिनके Upper Bounds भी हैं और Lower Bounds भी हैं। और जो कहने लगा मैं दुनिया में सबसे गरीब हूं, मेरे से नीचे कोई है ही नहीं, तो वो सेट बाउंडेड बिलो कहलाएगा। नहीं, वो बाउंडेड बिलो नहीं हुआ क्योंकि उसके नीचे कोई है ही नहीं। सही है। और कोई कहने लगा मैं दुनिया में सबसे मालदार हूं, जैसा एलन मस्क कहता है वो, मैं दुनिया में सबसे मालदार हूं, मुझसे कोई ऊपर है ही ना, तो उसका मतलब उस, वो बाउंडेड अबव नहीं है क्योंकि उसके ऊपर कोई है ही नहीं, यदि है ऐसा तो। समझ में आ गई बात तुम्हें? तो ये मैंने तुम्हें एग्जाम्पल दिया है बाउंडेड बिलो सेट की। अगर तुम्हें ये उतारनी है इस चित्र के अनुसार तो ये उसे नोट कर लीजिए, और नहीं उतारनी तो दूसरी बात है, चित्र समझ गए हो तुम, समझ गए सर? नोट करते नोट कर लेना साथ साथ में तुरंत यहीं पे।
Sir Lower bound का सेट भी बना सकते हैं क्या?
हाँ बना लो, क्या दिक्कत होगी?
जैसे एक सेट बना लो इसी जगह x is less than equals to minus two
हाँ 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 कोई दिक्कत नहीं। हम्म हम्म तो बच्चों यहाँ पर हमने बाउंडेड बिलो सेट की ये डेफिनेशन दी है। अब आते हैं बाउंडेड सेट पर। बाउंडेड सेट का मतलब होता है एक ऐसा सेट जिसके Upper Bounds भी मिल जाएं और Lower Bounds भी। एग्जाम्पल मैंने वही ले रखे हैं यहाँ पर, देखो मैंने जो सेट लिया है यहाँ पर, इसके अंदर देखो मैंने लिख भी दिया है यहाँ पर, a non empty subset S of R, कोई नॉन एम्प्टी सबसेट है आर का, और यदि तुम्हें दो ऐसे REAL NUMBER मिल जाएं के वन के टू, देखो कैसे, के टू से एक्स के एक्स जो है छोटा है और के वन से क्या है बड़ा है, और एक्स क्या है एस के एलिमेंट, लेकिन एक नहीं फॉर ऑल, सबके लिए कह रहे हैं हम, एस के सभी एलिमेंट के टू से तो छोटे हो जाएं या बराबर हो जाएं, के वन से बड़े हों, मतलब ऐसा कोई REAL NUMBER मिल जाए जिससे बड़े हों और एक REAL NUMBER ऐसा मिल जाए जिससे छोटे हों, तो समझ जाओ वो सेट बाउंडेड सेट है, सही है, उसके Upper Bounds भी मिल रहे हो और Lower Bounds भी। यदि इसको हिसाब से देखा जाए तो के वन यहाँ पर Lower Bounds है और के टू यहाँ पर Upper Bounds है, क्योंकि वो एस के एलिमेंटों से बड़ा है के टू, तो के टू Upper Bounds हुआ और के वन क्या हुआ यहाँ पर Lower Bounds. तो जैसे मैंने यही एग्जांपल रखी है कि भाई इसके अंदर वो REAL NUMBER लेने हैं जो माइनस टू टू से बड़े हो लेकिन टू टू से छोटे हो। तो देखिए कोई पूछने लगे इसके Upper Bounds बताइए, तो तुम बड़े आराम से राइट साइड में देखिए, इस साइड में, तो इस साइड में जितने भी तुम्हें नंबर मिलेंगे वो सारे ही Upper Bounds होंगे। एक आधा बात बोल दो कोई भी राइट में Upper Bounds, जैसे कि तुमने तीन बोल दिया, सात बोल दिया, पचास बोल दिया, बहुत सारे Upper Bounds है। और लेफ्ट साइड में देखना है तो Lower Bounds मिल जाएंगे। तो मैंने कहा यहाँ पर Upper Bounds बहुत सारे हैं। Upper Bounds कौन कौन से हैं, आर, जैसे तुमने सबसे छोटा तो दो ही है, फिर थ्री है, फिर फोर है, फिर ऐसे ही Upper Bounds है। Lower Bounds बोल दीजिए, Lower Bounds है यहाँ पर, हाँ माइनस के दो, फिर माइनस थ्री, माइनस फोर, ये सारे Lower Bounds है। तो हम वो कह रहा है एक नंबर भी मिल गया ना तो भी काम चल जाएगा, लेकिन हम कह रहे हैं ऐसा तो बहुत सारे नंबर हैं जिनके बीच में ये एलिमेंट आएंगे, तो हम कह सकते हैं एस के सारे एलिमेंट दो से कम है और माइनस दो से क्या है बड़े हैं, तो ये Upper Bounds मिल गया, ये Lower Bounds मिल गया, तो ये सेट बाउंडेड सेट है। तो इसका मतलब हम कह सकते हैं एस क्या हुआ बाउंडेड। ठीक है, अब मैं तुम्हें कुछ एग्जांपल्स दूंगा तो तुम हमें बताओगे कौन सा इसमें बाउंडेड अबव है, कौन सा बिलो है, या दोनों ही है। ठीक है, इसे नोट कर लीजिए जल्दी से, फिर मैं एग्जांपल दूंगा तुम्हें। एग्जांपल में लिखी हुई है नहीं लिखी हुई, एक मिनट देख लेता हूँ जरा मैं ना, अभी एग्जांपल नहीं, चलो एक डेफिनेशन नहीं पहले नहीं पढ़ लेते हैं, एक साथ ही हो जाएंगे दोनों काम। चलो लिखो इसे, पहले पढ़ लो एक बार, वो क्या लिखा है यहाँ पे, लीस्ट Upper Bounds. अभी जैसे तुम बता रहे थे सबसे छोटा Upper Bounds, तो यहाँ पे लीस्ट Upper Bounds को शॉर्ट में एल यू बी से दिखाते हैं। पूछेगा वो सबसे छोटा Upper Bounds है कौन सा है, या इसे बहुत से लोग कहते हैं Supremum. तो Supremum क्या आएगा वो पूछेगा क्वेश्चनों के अंदर, हंड्रेड परसेंट आएगा ऑब्जेक्टिव कि Supremum बताइए सेट क्या है। तो पहले तुम्हें Upper Bounds छांटने हैं और फिर उन अपर बाउंडों में सबसे छोटा ढूंढना है। वही लिखा मैंने यहाँ, the smallest of all upper bound of a set S is called least upper bound, जो सबसे छोटा Upper Bounds होगा।
उसे बोलेंगे हम स्मॉलेस्ट, वो सॉरी सबसे छोटे को लीस्ट Upper Bound, जो सबसे छोटा होगा, या Supremum कहते हैं उस सेट का। फिर मैंने यहाँ पे एक बात भी लिखी है, Supremum जो होता है सेट का may or not be belongs to the set, वो जरूरी नहीं होता कि वो सेट के अंदर हो, सेट से बाहर भी हो सकता है। Supremum का मतलब है Upper Bound, लेकिन सबसे छोटा Upper Bound. तो Upper Bound जरूरी नहीं होता कि वो सेट के अंदर हो, बाहर का भी हो सकता है। जैसे अभी तुमने बता रहे थे एक सेट के Upper Bound कितने थे, इनफाइनाइट निकल रहे थे, अभी निकल नहीं रहे थे। एस बराबर कितने के, जो तुमने बताया था इसका माइनस इधर टू बताया था Upper Bound, फिर तुमने तीन बताया था, अब तीन इस सेट में कहाँ है, बाहर है, सही है। तो Upper Bound जरूरी नहीं होता कि सेट के अंदर ही हो, Upper Bound सेट का बाहर से भी हो सकता है। यही बात Supremum की है, Supremum जरूरी नहीं है कि सेट का हो, सेट से बाहर भी हो सकता है। तो यही बात यहाँ पर नोट में लिख दी मैंने कि Supremum जो होता है किसी भी सेट के जरूरी नहीं होता कि अंदर हो, बाहर भी हो सकता है, ठीक है। इसको पहले नोट कर लीजिए, फिर इस पर मैं क्वेश्चन कराऊंगा अभी। तो अब मैं एक एग्जांपल लेता हूं, उससे तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा हूं, वही एग्जांपल लूंगा जो मैंने अभी ली थी। देखिए यहाँ पर मैंने एक सेट बनाया वही वाला, ए ये रहा एस। एस में मैंने कहा real numbers लेने हैं, लेकिन वे real numbers लेने हैं जो माइनस टू, टू से बड़े और टू, टू से छोटे लेने हैं, बस ये। अगर रियल लाइन पर दिखाना चाहते हो तो दिखा दीजिए। यहाँ पर मान लीजिए माइनस टू है, यहाँ पर टू है, तो तुम्हें यहाँ पर जो लेना है ए माइनस टू लेना है और प्लस टू भी लेना है, इसके अंदर ध्यान रखना। ये एस है रेड वाला एरिया। अब तुम्हें यदि Upper Bound चेक करने हैं तो तुम्हें किस साइड में देखना है, इसके राइट साइड में। इधर देखो कितने नंबर हैं इस साइड में लिखे हुए, जितने भी ये नंबर हैं सारे ही इस सेट के Upper Bound हैं। तो तुम मुझे यहाँ बताओगे Upper Bound कौन कौन से हुए, बताओ Upper Bound. हाँ टू थ्री, थ्री पॉइंट फोर भी लिख दो, एक आधा लिख दो ऐसा भी, फोर फाइव सिक्स ऐसे लिख दिए, ये लिख दिए। इनमें सबसे छोटा कौन सा है, टू है, तो टू इस सेट का Supremum कहलाएगा या एलयूबी कहलाएगा, ठीक है। तो लीस्ट Upper Bound कौन सा है, यहां लिख रहा हूं मैं लीस्ट Upper Bound या Supremum कह सकते हो, वो कितना है, दो है, सही है। अगर और कोई इसका Upper Bound है तो हंड्रेड परसेंट वो इससे बड़ा होगा। जरा पांच तुम कह रहे हो इसका Upper Bound है तो पांच दो से बड़ा है, सबसे छोटा दो है, समझ में आ गए तुम्हें। तो ये लीस्ट Upper Bound होगा, सबसे छोटा Upper Bound होगा, इससे और कोई छोटा Upper Bound नहीं होगा। अगर तुम कहने लगे इससे छोटा तो ए है, तो फिर ए इस सेट का Supremum कहलाएगा, टू नहीं कहलाएगा, जो सबसे छोटा होगा। अगर तुम कह रहे हो भाई ए कोई नंबर ऐसा है जो टू से छोटा है और ए इसका Upper Bound है, अगर ए इसका Upper Bound है और टू से छोटा है तो फिर ए Supremum है, टू नहीं। क्या निकला, सबसे छोटा ढूंढना है। इस एग्जाम्पल के हिसाब से सबसे छोटा टू ही है, तो टू इस सेट का हाँ, लीस्ट Upper Bounds है या Supremum है, ठीक है। तो यहाँ पर कभी भी अपर बाउंडों में कभी ढूंढना होगा तो लीस्ट Upper Bounds ढूंढा जाता है, Supremum ढूंढा जाता है। कभी कोई ये, ये नहीं कहेगा तुमसे कि हाँ भाई इसका सबसे बड़ा Upper Bounds बताइए, क्योंकि तुम बता ही नहीं पाओगे। वही सबसे बड़ा Upper Bounds कहाँ बताओगे, तुम बता नहीं सकते। तो क्वेश्चन जब भी आता है तो क्या पूछेगा, लीस्ट Upper Bounds बताइए, Supremum बताइए, ठीक है। नाम Supremum क्यों दिया गया जबकि छोटा है? क्योंकि ये Upper Bounds है, इनसे तो बड़ा ही है सबसे, तो इनके लिए तो सुप्रीमो है यो। जैसा कि मान लीजिए यूपी के अंदर तुमने सुना हो कभी, यूपी के अंदर बसपा पार्टी होती है, ठीक है। बसपा पार्टी के कितने कार्यकर्ता हैं यूपी के अंदर? बहुत सारे। उनका सुप्रीमो कौन है? मायावती। समझ रहे हो तो मेरी बात जो है, तो सुप्रीमो मायावती है, लेकिन उस मायावती के ऊपर कौन था? और भी था कोई?
क्या
मायावती से ऊपर कौन था
इस पार्टी में?
इस पार्टी में जो इन्हें लेके आए थे उसमें जो है काशीराम, ठीक है। तो काशीराम जो यूपी के अंदर, जो यूपी के अंदर बसपा के कार्यकर्ता हैं, काशीराम भी Upper Bounds है उस बसपा के कार्यकर्ताओं से, और मायावती भी। लेकिन सुप्रीमो कौन है? सुप्रीमो कौन है? वो मायावती है। क्यों? क्योंकि उन दोनों अपर बाउंडों में छोटा कौन है? वो मायावती है। इन्हें समझ में नहीं आई बात जो है, तभी तो उन्हें सुप्रीमो कहा जाता था यूपी के लिए सुप्रीमो।
ये सर कार्य पत्रकार कहते हैं सर बीएसपी सुप्रीमो।
हाँ, अगर तुम यहाँ की बात करो यूपी के लिए, अब इस टाइम पे भाजपा का यहाँ पे चीफ, जो चीफ मिनिस्टर है कौन है? योगी है। लेकिन योगी जो यूपी के अंदर कार्यकर्ता है भाजपा के लिए, तो योगी एक Upper Bounds है, क्योंकि जितने भी कार्यकर्ता हैं वो सब उससे छोटे हैं, लेकिन मोदी से तो छोटे हैं, और भी बहुत सारे हैं, राजनाथ हैं और उनसे भी छोटे हैं। तो ये सब कितने, राजनाथ, मोदी, योगी, ये सब इस यूपी के कार्यकर्ताओं के लिए Upper Bounds है, लेकिन उनमें सबसे छोटा कौन सा है? योगी है। तो योगी हम इस बसपा के कार्य, उस भाजपा के कार्यकर्ताओं के लिए सुप्रीमो है। अब भी समझ में नहीं आई बात तो मैं, तो वही बात है यहाँ पर हम कह रहे हैं कि सुप्रीमो का मतलब होता है अपर बाउंडों में सबसे छोटा, ठीक। तो ऐसे ही होता है यहाँ पर एक दूसरा होता है लोअर बाउंडों में सबसे बड़ा, उसे कहा जाता है वहां पर Infimum. तो अब हम बात करेंगे Infimum की।
सर एक ऐसा केस बताइए जिसमें सेट के बाहर भी हो सकता है।
हाँ बताऊंगा मैं, सब बताऊंगा अभी, अभी मैं पहले कंफ्यूज तो करूंगा तुम्हें। हाँ ये तो मेरा खेल है, ये तो मैं खिलाता ही हूँ बच्चों को जरूर। पहले सारी बातें क्लियर करता हूँ, सारी बातें क्लियर करता हूँ, फिर उसके बाद मैं क्वेश्चन पर जाऊंगा तुम्हें। पहले ऐसी एग्जाम्पल दूंगा जैसे कि छोटी छोटी एग्जाम्पल जो तुम्हें समझ में आती हूँ, फिर तुम्हें कंफ्यूज करूंगा। तो ये तो मेरा पढ़ाने का अपना तरीका है, करूंगा सब कुछ वही। तुमने इतना उतार लिया, बहुत बढ़िया। अब दूसरी एग्जाम्पल लिखते हैं, दूसरे लिखते हैं। अच्छा करोगे, तुमने ये नोट नहीं करा? करो जल्दी से।
चलो बच्चों अब बात करते हैं हम यहाँ पर। इन्होंने देखो यहाँ पर ये खुद इलझना चाह रहे हैं तो मैं इलझाने को तैयार हूं, इनको सुन लो। एक सेट दिया हमने यहाँ पर x belongs to R, और यहाँ पर हमने कहा भी इसमें दो नहीं है ना इसमें माइनस दो है, ये रहा। अगर हम इसे रियल लाइन पे दिखाना चाहें तो यहाँ पर माइनस दो और यहाँ पर दो, ध्यान रखना माइनस दो नहीं है तो मैं खाली जगह छोड़ दूंगा, सर्किल बनाऊंगा खाली। फिर यहाँ पर भी दो नहीं लिया तो मैंने खाली बना दिया, तो ये वाला हिस्सा तुम्हारा, ये वाला सारा हिस्सा एस का है, दो नहीं है। अब तुम बताओगे राइट, अगर तुम्हें Upper Bounds ढूंढना है तो तुम्हें राइट में जाना होगा, तो राइट में देखो कितने नंबर लिखे हुए हैं, इनफाइनाइट नंबर लिखे हुए हैं, तीन लिखा हुआ, चार लिखा हुआ, पांच लिखा हुआ, ये सारे इस सेट के Upper Bounds है, ठीक है। तो यहां तक तो बात में कोई दिक्कत होती नहीं किसी बच्चे को। एक मिनट के लिए मैं लिख देता हूं कि इस एग्जाम्पल के यदि कोई पूछता है कि Upper Bounds क्या क्या है, Upper Bound of S one के, तो यहां लिख दिया मैंने, तुमने कहा तीन, तुमने कहा चार, तुमने कहा पांच, तुमने कहा छह, ये सारे Upper Bounds हैं। दो क्यों नहीं बोला तुमने, बताइए, क्या दो Upper Bounds नहीं है? Upper Bounds का मतलब क्या होता है, एस के सभी एलिमेंटों से बड़ा। तो सोच के बताइए, यहां पर अगर मैं कहने लगूं दो, दो, इसमें भले ही दो ना हो, लेकिन दो इन सबसे बड़ा है, क्योंकि Upper Bounds का मतलब होता है बड़ा हो या कुछ के बराबर हो तो भी चल जाएगा। तुमने तीन Upper Bounds क्यों लिया? क्योंकि तीन सबसे बड़ा था। अब दो इन सबसे बड़ा है तो क्या दिक्कत होगी, तो दो भी Upper Bounds है। और यही तो कहा गया है कि वो बड़ा हो या बराबर हो, हो सकता है कुछ से बड़ा हो कुछ के बराबर हो तो चल जाएगा, वो Upper Bounds है। वो तीन को तुम इसलिए Upper Bounds कर रहे हो क्योंकि तीन सबसे बड़ा है, और दो जो था पहले जब यहां इक्वल लगा हुआ था तब दो पहले वाले के तो इस वाले के बराबर था, बाकी सबसे तो बड़ा था, तो दो को तुमने Upper Bounds लिया था, तो अभी लो क्या दिक्कत है, अभी दो Upper Bounds है, भले ही इसमें दो नहीं है। समझ में नहीं आया? क्योंकि इसके अंदर एलिमेंट क्या हो सकते हैं तुम बताओ, वैसे अंदाज से बताओ, लास्ट का एलिमेंट बता दो, इसमें दो से कम 1.99, नहीं इसके आगे भी होगा 1.99, इसके आगे भी होगा 1.9999, ये कभी खत्म नहीं होगा ये। तो दो बता दो, दो इन सबसे बड़ा नहीं आएगा, चाहे तुम कितने भी आगे तक लिख लेना, लेकिन दो इनसे बड़ा ही रहेगा, क्योंकि राइट में लिखा हुआ टू 1.99 लिखोगे तो इधर ही लिखोगे, इस साइड में ही, उधर नहीं जाओगे, चाहे यहां पे कितने भी नाइन बढ़ा लियो, टू को क्रॉस नहीं कर पाओगे तुम। समझ में आ गई बात तुम्हें? तो टू इस सेट का Upper Bounds है। कोई कहने लगा 1.99999999 ये भी तो Upper Bounds हुआ, नहीं, इससे भी बड़ा इसके अंदर है। नहीं समझ गए? लेकिन ये जो कंफर्म है कि हाँ सारे एलिमेंट जो भी एस के होंगे वो दो से ऊपर नहीं जा सकते, तो दो इस सेट का Upper Bounds है और सबसे छोटा भी है, इससे और कोई छोटा नहीं हो सकता। तो भले ही दो इसमें नहीं है, लेकिन दो इसका Upper Bounds भी है और supremum भी है।
आगे बात समझ में तुम्हें? Supremum क्यों है? क्योंकि सबसे छोटा है, इससे और कोई छोटा है तो तुम बता दो, मैं उसे कह दूंगा Supremum. इससे कोई छोटा Upper Bounds बताना, लेकिन Upper Bounds का मतलब जो इन सब एलिमेंट से बड़ा हो या कुछ के बराबर भी हो चल जाएगा। बता दो कोई नंबर एक ऐसा है कोई? अभी तो बताया मैंने, ये ले लो 1.999। नहीं, अगर तुम कहोगे ये Upper Bounds है तो इसका मतलब ये सबसे बड़ा होगा, नहीं इसके अंदर तो इससे भी बड़ा एलिमेंट आएगा, तो ये सबसे बड़ा कैसे हो जाएगा? इन्हें समझ में नहीं आई बात। आगे बात समझ में तुम्हें? तो यहां पर लिखेंगे हम कि यहां पर जो Supremum है अब भी दो ही है, Supremum of S one equal to two. वैसे जो मैं सेट की बात कर रहा हूं इंटरवल के हिसाब से, वो मैं कौन से इंटरवल की बात कर रहा हूं यहां पर? ये एस वन कौन सा इंटरवल है? ओपन है क्लोज है? ओपन इंटरवल। मैं इंटरवल की बात कर रहा हूं यहां पर। इस एग्जाम्पल को तुम्हारे ऑब्जेक्टिव में ऐसा पूछा जाता है, ये ओपन इंटरवल है, ये ओपन इंटरवल है, ठीक है, तो इसके Upper Bounds बताओ। तो Upper Bounds जितने भी बी और बी से बड़े होंगे, बी भी इसका Upper Bounds होगा, भले ही बी इसमें ना हो, लेकिन बी इसके सभी एलिमेंटों से तो बड़ा ही होगा। अगर तुम यहां पर लिख देते हो, एक मिनट को मैं ए भी काट देता हूं, वन टू में लिख देता हूं, वन टू, ये इसका मतलब जानते हो तुम कितने एलिमेंट में? वन से बड़े और टू से छोटे, तो टू से छोटे हैं तो टू तो इस सेट के लिए Upper Bounds है ना, भले ही टू इसमें ना हो लेकिन टू से तो छोटे हैं इसमें सारे, तो टू इस सेट का Upper Bounds है, सही है, और वो सबसे छोटा Upper Bounds है टू। आगे बात समझ में? तो ओपन इंटरवल में कभी कोई क्वेश्चन पूछने लगे ना, ओपन इंटरवल का Supremum बताओ, तो टू बता देना, क्योंकि टू इसका Upper Bounds, अ, क्या बैठेगा? Supremum बैठेगा, सबसे छोटा Upper Bounds. और इससे बड़े तीन ले लो, पांच ले लो, पचास ले लो, सौ ले लो, सारे Upper Bounds बड़े होंगे इससे, ठीक है। तो इस तरह से हम Supremum निकाल लेते हैं। देखिए जब कोई इस तरह का सेट दिया जाता है ओपन इंटरवल इंटरवल, इसको तो बड़ा आराम से निकल जाता है, लेकिन दिक्कत कहाँ खड़ी होती है वो बात बताऊंगा मैं, अभी एग्जाम्पल लूंगा, इसकी बात नहीं कर रहा फिलहाल मैं। इतना उतार लिया तुमने, ठीक जी। चलिए फिर एक एग्जाम्पल और बोल लेते हैं, इसमें Lower Bounds की बात कर लेते हैं। किसी ने ये कहा कि भाई ये हम तुम्हें ओपन इंटरवल दे रहे हैं वन से टू तक का, अगर हम इसे रियल लाइन पर दिखाया जाए तो वन यहां पर है, टू यहां पर है, वन नहीं लेना है ध्यान रखना, और टू भी नहीं लेना है, ये सारे हमारे एक हैं, वन से बड़े और टू से छोटे। कोई पूछेगा Lower Bounds बताओ इसके, Lower Bounds क्या ये बाउंडेड बिलो है या नहीं है, तो तुम्हें लेफ्ट साइड में देखना चाहिए। तो लेफ्ट साइड में क्या नंबर नहीं मिलने के, बहुत सारे नंबर है इस साइड में, वन से इधर जीरो भी है, माइनस वन भी है, माइनस टू भी है, तो इस सेट के Lower Bounds इनफाइनाइट है। तो यहां पर Lower Bounds की बात चलने लगे तो Lower Bounds हुए ये कौन कौन से, zero, minus one, minus two, minus three, ये सारे Lower Bounds है। हैं क्या वन भी Lower Bounds है? वन भी Lower Bounds है। क्यों है? क्योंकि इसके अंदर जो एलिमेंट है सारे वन से बड़े हैं, वन इनसे सबसे छोटा है तो वन इसका Lower Bounds है। तो ये बताइए इनमें सबसे बड़ा कौन सा हुआ? इनमें सबसे बड़ा वन है। तो जो सबसे बड़ा होता है उसे बोलते हैं फिर Infimum. आगे बात समझ में? तो वो अभी बताया नहीं मैंने Infimum, वैसे ही बोल दिया मैंने Lower Bounds कौन कौन से हैं, तो Lower Bounds ये सब हैं। तो तुम्हें किसी भी सेट के Lower Bounds ढूंढने हैं तो उस सेट के तुरंत लेफ्ट साइड में ढूंढ लीजिए, और Upper Bounds ढूंढने हैं तो राइट साइड में। जैसे मैंने कल भी एक एग्जांपल दी थी, अब मैं दूसरी एग्जांपल देता हूं। तुमसे कोई कहने लगे बताइए ये सेट है इंटीजर्स का, zero plus minus one plus minus two, बताइए इसके Upper Bounds क्या क्या हैं, Upper Bounds है भी या नहीं भी, ये बताओ पहले तो। ये बाउंडेड अबव है, कोई ऐसा नंबर बता सकते हो जो इन सब सबसे बड़ा आ जाए? कोई ऐसा नंबर तुम बता नहीं सकते, क्योंकि ये सेट तो खुद ही जीरो वन टू थ्री अनंत तक फैला हुआ है, तो इसके राइट साइड में तो कोई मिलेगा ही नहीं। और Lower Bounds ढूंढने हैं तो ये लेफ्ट साइड में को भी बहुत दूर तक फैला हुआ है, तो इधर भी कोई नंबर नहीं मिलेगा, ना तो इसके Upper Bounds है ना Lower Bounds. जब ना Upper Bounds मिल रहे ना Lower Bounds मिल रहे, ना तो इसका Supremum मिलेगा ना इसका Infimum मिलेगा। सही है? तो ये सेट ऐसा सेट है जो बाउंडेड है ही नहीं, इनके ना तो ऊपर है कोई और ना इनके नीचे है। सही है? हाँ, तो ये कहेंगे कि भाई ये बाउंडेड नहीं है, ये सेट अनबाउंडेड सेट है। ठीक है, तो Lower Bounds भी कोई नहीं, Upper Bounds भी कोई नहीं। कर लिया? उतारना उतार लो कोई एग्जाम्पल, उतारनी तुम्हें तो लगता है तुम्हें कि यहाँ उतार लेनी चाहिए, उतार लीजिए एग्जाम्पल को, फिर मैं अगली डेफिनेशन बताता हूँ। बस एक बार इनका कंफ्यूजन दूर हो जाए फिर उससे अगली डेफिनेशन लेंगे। ये तो हमने पहले ही पढ़ी थी लेकिन भूल गए हम सब वहां पर जो है। कर ले नोट बच्चों? ठीक जी। अब मैं जरा एक छोटी सी थोड़ा बताऊंगा, लेकिन जरूरत नहीं है मुझे वैसे इसको बताने की, तो मैं करनी है तो कर लीजिए, वरना कोई ऐसी बात नहीं है। यूनिकनेस ऑफ Supremum, यहां लिखा है least upper bound of a set if it exist is unique. Least upper bound का मतलब Supremum. किसी सेट का यदि Supremum निकलता है तो वो हमेशा यूनिक होता है, एक होता है। किसी सेट के दो Supremum नहीं हो सकते। समझ में आ गई बात तुम्हें? पहले मैं एग्जांपल लेता हूं, फिर मैं इसे दो मिनट में प्रूफ कर दूंगा। एग्जांपल देख लीजिए एक मिनट के लिए। अभी हमने एक सेट लिखा ए, उसमें लिखा वन टू थ्री, बस इसके Upper Bounds बताओ पहले तो।
Three four five.
बहुत बढ़िया, Upper Bounds है इसका थ्री भी है, फोर भी है, फाइव भी है, और भी बहुत सारे हैं, ये Upper Bounds है। अब इसमें लिस्ट बताओ, एल यू बी, लिस्ट कौन है, या Supremum कह सकते हो, कितना है वो थ्री है। तो वो कह रहा Supremum यूनिक होता है, ये लिस्ट जो Upper Bounds है वो एक ही होगा, दो नहीं हो सकते। क्योंकि सोचो अगर दो नंबर इसके Upper Bounds बन गए, मान लो तीन बन गया, अरे एक तुम्हें कह रहे तीन पॉइंट एक है, तो इनमें भी तो छोटा बड़ा होगा, और हमें लेना है कौन सा सबसे छोटा, तो इनमें भी तो हम सबसे छोटा चुनेंगे। तो ऐसे कैसे हो जाएगा, मतलब दो इसके लीस्ट Upper Bounds बन जाए। समझ में आगे बात तुम्हें? दो नंबर छोटे कैसे हो सकते हैं? अगर कह रहा है यहाँ पर सात, सात लिखा, आठ लिखा, नौ लिखा, इनमें छोटा बताओ, तो छोटा तो एक ही तो होगा, दो कैसे हो जाएंगे? आगे बात समझ में? तो ये तो सिंपल सी वैसी बात बताई, लेकिन मैं प्रूफ करना चाहूं तो इसे ऐसा प्रूफ किया जाता है। एक मिनट देखिए, लेट मान लीजिए K1 and K2 are two supremum, मान लो एक मिनट को है ये दो supremum, आर टू supremum कह दीजिए या एस, एस यू पी लिख दीजिए या एल यू बी कह दीजिए। ऑफ सेट, कोई सेट लिया हमने ए के, ये दो Supremum है, ठीक है, ठीक। एक बार तो K1 को Supremum लेके चलना है तुम्हें और एक बार लेके चलना है K2 को, है तो दोनों Supremum, हमने मान लिया पहले K1 को Supremum लेके चलते हैं, ठीक है। तब हम प्रूफ करेंगे, then we shall prove that, क्या प्रूफ करेंगे कि भाई ये यूनिक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब K1 और K2 same है, भले ही तुम अलग कह रहे हो, ये अलग नहीं है, ये सेम आएंगे। देखो कैसे आएंगे, देखिए तुमने कहा K1 क्या है, Supremum है, किसका, सेट ए का। इसका मतलब क्या हुआ, K1 जो होगा वो लीस्ट Upper Bounds होगा, लीस्ट या स्मॉलेस्ट लिख देता हूं, स्मॉलेस्ट Lower Bounds, ओ Upper Bounds, Upper Bounds किसका, ऑफ सेट ए का। इसका मतलब क्या हुआ होगा कि जो ए में जितने भी एलिमेंट होंगे वो सारे एलिमेंट K1 से छोटे होंगे या K1 उन सबसे बड़ा होगा, यही तो है, ठीक बात। तो जब ये सबसे छोटा है, अपर बाउंडों में सबसे छोटा है, और तुम कह रहे हो K2 भी Upper Bounds तो है ही, भले ही तुमने Supremum माना है तो Upper Bounds ही, तो K1 सबसे छोटा माना है तुमने, तो K1 और K2 में कौन सा छोटा रहा होगा, K1 छोटा रहा होगा। अगर K1 तुमने कह रहे हो ये लीस्ट Upper Bounds है, स्मॉलेस्ट है, तो K1 K2 से छोटा रहा होगा। और यदि हम K2 को Supremum मान चले तो, तो फिर K2 छोटा रहा होगा K1 से। इसी तरह से यहां पर कहेंगे similarly K2 is smallest upper bound, अगर K2 smallest Upper Bound हुआ ऑफ सेट ए का, तो इसका मतलब जब K2 छोटा है तो K2 less than रहा होगा K1 के। और जबकि दोनों बातें सही हैं तो बताइए बाई वन और टू से तुम क्या कह सकते हो?
K one equal to by one.
तो ये बात, दोनों बातें तभी संभव हो सकती हैं जब दोनों सेम रहे हैं। बस ये हो गई यूनिकनेस की थ्योरम। जल्दी से नोट करिए, करनी है तो।
देखो बच्चों ऐसे ही आता है Infimum वाली बात, इसे बोलते हैं ग्रेटेस्ट Lower Bounds या जीएलबी। नाम से ही जाहिर है सबसे बड़ा Lower Bounds, क्योंकि Lower Bounds में छोटा नहीं ढूंढा जाता कभी भी, मिलने का ही नहीं वो, तो इसलिए ग्रेटेस्ट ढूंढा जाता है जीएलबी, और इसे बोलते हैं Infimum. तो यहां पर लिखा हमने the greatest of all lower bound of a set S is called greatest lower bound. जो Lower Bounds सबसे बड़ा होगा उसको ही कहा जाता है ग्रेटेस्ट Lower Bounds, जीएलबी से दिखाया जाता है, मिनिमम भी कहते हैं। और ये भी यूनिक होता है किसी भी सेट का, दो नहीं हो सकते। अब इस पे मैं एक एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए हमारा कोई सेट वही है जो मैं अभी लिखा था, ए मान लीजिए कोई सेट है, और हमने यहां पर लिए थे तुम्हारे, चलो मैं इंटरवल लेता हूं कि बार और क्लोज इंटरवल लेता हूं। बताओ क्लोज इंटरवल भी एक सेट होता है रियल नंबर्स का, लेकिन वे रियल नंबर जो वन, वन से बड़े, टू, टू से छोटे होंगे। ये रहा यहां पर वन और ये यहां पर टू है, वन। तो ध्यान रखना वन लेना है, मैंने डार्क कर दिया यहां पर, और यहां पर टू भी लेना है तो इसे भी मैंने डार्क कर दिया, तो ये यहां तक का ए है। अब तुम्हें यदि Upper Bounds ढूंढने हैं तो ए के राइट में जाना चाहिए Upper Bounds ढूंढने के लिए। तो बताइए इतने इधर कितने नंबर लिखे हुए हैं, इनफाइनाइट। इनमें सबसे छोटा कौन सा है? ए इधर को आइए, इधर को चलते आइए, इधर को आइए, छोटे छोटे मिलते जाएंगे, बस जहां ए स्टार्ट हो वहां रुक जाना, यहां रुक गए टू पर, तो सबसे छोटा कौन आएगा? टू। क्या टू वास्तव में इसका Upper Bounds है भी? Upper Bounds होता क्या है? जो सेट के सभी एलिमेंटों से बड़ा या बराबर हो। पर डेफिनेशन दिमाग में सेट कर लो, Upper Bounds है तो सेट के सभी एलिमेंटों से या तो बड़ा हो या हो सकता है कुछ के बराबर हो जाए, सही है। तो यदि टू की बात की जाए तो टू इस वाले टू के बराबर जाएगा, लेकिन बाकी सबसे तो बड़ा ही होगा, तो टू यहां पर Upper Bounds है और लीस्ट भी है तो ये Supremum भी है। लेकिन हम बात कर रहे थे अब यहां पर Lower Bounds की। बताइए Lower Bounds देखने हैं तो तुम्हें लेफ्ट साइड में आना चाहिए। अब लेफ्ट साइड में इधर देखिए कितने नंबर लिखे हुए हैं, इनफाइनाइट बेतुके लिखे हुए हैं इधर को तो, इनमें सबसे बड़ा कौन सा होगा? अब इधर से चलिए, जैसे जैसे इधर को चलते जाओगे तो ये बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे, इनकी वैल्यू बड़ी होती जाएगी। तो सबसे यहां जहां ए स्टार्ट हो जाए वहां रुक जाइए, तो यहां रुक गया आगे आगे, तो ये जो वन आया, वन ही सबसे बड़ा Lower Bounds है। समझ में आ गई बात तुम्हें? तो इधर से चलना है इस साइड में, इधर से, और जहां ए आ रहा है वहीं रुक जाओ बस। समझ में आ गए? तो वन इसमें है भी, वन इसके अंदर भी है, सही है, लेकिन ये वाली कंडीशन तो सेटिस्फाई हो रही है ना, क्योंकि उस नंबर को Lower Bounds कहते हैं जो इस सेट के सभी एलिमेंट से छोटा हो या कुछ के बराबर हो। तो वन पहले वाले के तो बराबर है, बाकी सबसे छोटा है, तो ये वाला Lower Bounds है और सबसे बड़ा Lower Bounds है, क्योंकि इससे बड़े इससे छोटे तो और भी बहुत सारे हैं इधर। समझ में आ गई? तो यहां कहेंगे हम यहां पर कि भाई जो ग्रेटेस्ट Lower Bounds कह दीजिए या जीएलबी कह दीजिए, जीएलबी इस सेट का जो आएगा ए का वो वन आएगा, क्योंकि वो सबसे बड़ा Lower Bounds है। और यदि एलयूबी की बात करते हो, ए का, तो वो टू है। शायद मेरी बात समझ गए होगे, और मैं एग्जांपल दूँगा अभी, उनसे और क्लियरिटी आएगी। फिर लास्ट में मैं तुम्हें तुक्के बताऊँगा। हाँ, लेकिन तुम्हें तुक्के सब जगह नहीं चलते, कुछ जगह चलते हैं, कुछ नहीं जगह चलते हैं, कुछ जगह धोखा दे जाना। वही रटन विद्या है बस, और क्या है ऑब्जेक्टिव के लिए। समझना है तो ऐसे समझना पड़ेगा तुम्हें सही से। कर लिया बच्चों इतना हल्का सा चित्र बना करो, तुम्हें आइडिया हो जाएगा उससे जो है। देखो बच्चों, हम जो है एक इस पर छोटे सा एक नोट है, ऑब्जेक्टिव है ये, ये बताइए ये क्या कहना चाह रहा, समझ में आई ये बात? अब बताना, ये एक सेट है, इसके अंदर वन है, सेवन है, एट है, इसका Infimum कितना है? क्या लिखा है यहाँ पे? स्मॉलेस्ट मेंबर देखो सेट का, यदि उसके अंदर सबसे छोटा एलिमेंट मिल जाता है उस सेट का, वही समझ जाओ Infimum है। सही है? ऐसे यही बात Supremum के लिए होती है। अगर उस सेट का तुम्हें सब, सबसे बड़ा मेंबर मिल रहा है, ठीक है, उसके अंदर है वो, तो वो ही इसका Supremum है। तो इसका यदि कोई पूछने लगा कि इसका Infimum कौन है, तो इस सेट का Infimum जो इस सेट का सबसे छोटा मेंबर है, स्मॉलेस्ट मेंबर ऑफ ए, वो कितना है? वन है, तो वही Infimum है। यही बात Supremum के लिए भी होती है। उसमें देखना सबसे बड़ा एलिमेंट, ग्रेटेस्ट, ग्रेटेस्ट जो मेंबर होता है, अगर उसके अंदर मिल रहा है तुम्हें तो मेंबर ऑफ ए वो कितना है? एट, तो एट फिर उस सेट का Supremum बैठेगा। बताइए एग्जाम्पल तुम्हें समझ में आ गई? दूसरी एग्जाम्पल पूछता हूं, set of natural number one two three four five, बताइए इसका Infimum कौन है? बहुत बढ़िया, क्योंकि इस सेट का सबसे छोटा मेंबर इसके अंदर एग्जिस्ट कर रहा है, कितना है? वन है, तो इसका मतलब Infimum बनाएगा। Supremum बता दिए, इसका Supremum नहीं मिलेगा क्योंकि इसके Upper Bounds ही नहीं है। सही है, तो Supremum डज नॉट एग्जिस्ट। इस सेट को बाउंडेड बिलो कहेंगे या बाउंडेड अबव कहेंगे? बिलो, अबव नहीं है ये, क्योंकि इससे छोटे तो हैं, बड़े नहीं है। एक एग्जांपल और भी लेता हूं तो मैं समझ में थोड़ा थोड़ा आने लगे। एक एग्जांपल ये है, अगर कोई इसकी एक सेट बनाया गया, उसके अंदर डाले गए minus one, minus two, minus three, dot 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 dot, बताइए इसका Supremum कौन है? Supremum पहले Upper Bounds बताओ, छोड़ो Upper Bounds बताओ कौन कौन से होंगे। एक है, लाइन पे दिखाऊं, चलो दिखाता हूं। सबसे पहला एलिमेंट माइनस वन, फिर माइनस टू, फिर माइनस थ्री, फिर minus four, dot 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 dot.
Minus
हाँ माइनस वन, क्योंकि राइट में देखना Upper Bounds के लिए, राइट, राइट में तो बहुत सारे एलिमेंट लिखे हुए इधर, सारे ही Upper Bounds है, उनमें सबसे छोटा कौन सा आएगा, माइनस वन आएगा, तो माइनस वन इसका Supremum है। Infimum बताइए, जब Lower Bounds ना मिलने के तो Infimum कहां से जाएगा, तो Lower Bounds इसके नहीं है, ठीक है। तो यहां पर Infimum की यदि बात की जाए तो लिख देना डज नॉट एग्जिस्ट, क्योंकि हमें लेफ्ट साइड में कोई भी ऐसा एलिमेंट नहीं मिल पा रहा रियल नंबर, तो Infimum एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो ये सेट बाउंडेड अबव हुआ या बाउंडेड बिलो हुआ? बाउंडेड अबव, इसके ऊपर तो है लेकिन इसके नीचे कोई एलिमेंट नहीं है। आगे बात समझ में? ठीक जी, हटा दो इसको, कर रहे हो, करो करो बच्चों। और देखिए, देखो ये यहां पर पांच एग्जाम्पल लिखी हैं और तुम इनको पढ़ो और बताओ मुझे पहले वाले सेट के बारे में। इसका Supremum बताना, Infimum बताना। Supremum कितना है? फाइव। उसके अलावा और Upper Bounds बताओ, ये तो सबसे छोटा सुप्रीम Upper Bounds हुआ सिक्स सेवन एट। इसका Infimum कितना है? वन है। उसे छोटे बताना Lower Bounds. एस के अंदर बताओ सुप्रीम कौन है? क्या इसमें सबसे बड़ा मेंबर कोई है इसका? वही Supremum होता है। सबसे बड़ा मेंबर कौन है इस सेट का? वन है, बाकी तो घटते जा रहे हैं, one by two, one by three, one by four, सही है। तो इसका Supremum जो है वो वन है। और Upper Bounds बताना, वन से बड़े बोल दो कुछ भाई, टू थ्री फोर फाइव, वे सब इसके Upper Bounds है। सबसे छोटा Upper Bounds वन है। इसका Infimum बताओ, इसका Infimum है बिना सोचे मतलब वो लग रहा हो, यही तो आगे कंफ्यूज करने वाली बात है, सोच के बोलो, ऐसा थोड़ी हो जाएगा कि तुमने अगर देखा घटते जा घटते जा रहे हैं, सोचो ना एक मिनट को। हाँ जीरो, जीरो इसका Infimum है। तुम इन वाले एलिमेंटों को एक बार नंबर लाइन पर शो तो करो। पहला एलिमेंट वन है, ए ये लिख दिया, फिर आएगा वन बाय टू इधर को आएगा, फिर आएगा वन बाय थ्री यहाँ को आ जाएगा वन बाय थ्री। तुम यहाँ पे कितना भी आगे बढ़ जाना, एक बटे पचास, एक बटे सौ, एक बटे एक करोड़, एक बटे एक लाख, जीरो से इधर नहीं जाओगे क्योंकि इसमें नेगेटिव है ही नहीं।
ऐसे नहीं आना ये
समझे तुम जो यहाँ पर, तो यहां पर जो सारे एलिमेंट है वो जीरो नहीं है इसके अंदर, जीरो नहीं है, वन इसके अंदर है।
अब बीच में बहुत सारे ऐसे नंबर हैं जो इसमें नहीं है। मैंने अब लाइन जरूर खींच दी, जरा वन बाई टू और वन के बीच में बहुत सारे नंबर हैं, वो इसमें नहीं है। इसका एलिमेंट तो वन है, वन बाई टू है, वन बाई थ्री है, वन बाई फोर होगा, वन बाई पचास होगा, वन बाई सौ होगा, वन बाई एक करोड़ होगा, जीरो नहीं होगा। समझ में आ गई बात तुम्हें? तो इसके यदि Upper Bounds देखने हैं तो तुम्हें राइट साइड में देखने चाहिए। तो राइट साइड में तो बहुत सारे नंबर पहले पड़े, उनमें सबसे छोटा कौन है? इधर को चलो, छोटा ढूंढना ना, ए, इधर से इधर को चलो, तो सबसे छोटा क्या आएगा? वन आ जाएगा। तो वन इसका Supremum है। अब Infimum की बात करते हैं, तो पहले Lower Bounds ढूंढो। तो इसके लेफ्ट साइड में देखो, क्या लेफ्ट साइड में नंबर नहीं मिल रहे? बहुत सारे मिल रहे हैं, minus one, minus two, minus three, minus four, बहुत सारे हैं, तो सब Lower Bounds है। उन सब में बड़ा कौन सा है? अब इधर से चलो, इधर से चलते जाओ, चलते जाओ, जहां ऐसे स्टार्ट हो जाओ, यहां, यहां जीरो, भले ही जीरो इसमें ना हो, लेकिन जीरो इन सबसे बड़ा होगा। समझ में नहीं आई बात तुम्हें? जीरो इन सबसे इधर वालों से, इन सबसे बड़ा नहीं होगा जीरो, सॉरी गलत बोल रहा हूं मैं, जीरो सबसे छोटा होगा इन सबसे, तो जीरो क्या है इसका? Lower Bounds है, और सबसे बड़ा Lower Bounds है, क्योंकि इधर माइनस वन आएगा, इधर माइनस टू आएगा, ये भी Lower Bounds है इस सेट के लिए, लेकिन ये वाले जो हैं जीरो से छोटे हैं, हमें ढूंढना होता है सबसे बड़ा Lower Bounds, तो वो जीरो है। नहीं समझ में आई बात तुम्हें? अब तुम एक बात बताओ, कोई कहेगा जीरो तो इसमें है ही नहीं, हमने कभी नहीं कहा कि जो Lower Bounds होते हैं या Upper Bounds होते हैं वो उस सेट के अंदर होते हैं, नहीं, बाहर भी हो सकते हैं। तो जीरो इस सेट में नहीं है, कोई बात नहीं है। तो कोई कहेगा जीरो से कम ले लो, तो जीरो से कम क्या ले सकते हो तुम? एक बटे एक करोड़ ले सकते हो, ले लो, सही बात है। अगर तुमने यहाँ एक बटे में क्या जीरो लगाई, एक दो तीन जीरो लगाई, और ये एलिमेंट यहाँ बैठेगा लगभग, यहाँ को, यहाँ को मान लो एक मिनट को, यहाँ को बैठेगा, तो इससे आगे एक एलिमेंट और आ जाएगा, कौन सा? एक जीरो और बढ़ा दो, यो आ गया। तो यो इन सबसे, इन सबसे छोटा कैसा हो सकता है? क्योंकि इससे तो छोटा और भी है यहाँ बीच में। हाँ, जीरो को बोल सकते हो, जीरो इन सबसे छोटा है। समझ में आ गई बात तुम्हें? तो जीरो यहां पर जो है Lower Bounds है। कहने का मतलब इस सेट के सारे एलिमेंट तो वैसे दिखाई दे रहा जीरो से बड़े आ रहे हैं, क्योंकि ये सारे पॉजिटिव हैं, तो जीरो Lower Bounds है और सबसे बड़ा Lower Bounds है। ये सारे एलिमेंट माइनस वन से भी बड़े हैं, एस के माइनस टू से बड़े हैं, तो उन सब लोअर बाउंडों में सबसे बड़ा जीरो है। आगे बात समझ में? तो इसका Infimum जो है वो जीरो है और Supremum जो है इसका वन है। पहले वाले क्वेश्चन की बात कर रहे हैं हम, ओ सेकंड वाले क्वेश्चन के, तो इसका Supremum जो तुमको पूछने लगा इसका बताइए कितना है, तो, तो कहना वन है, और Infimum कितना बताओगे एस का, वो जीरो है। अब तुम मुझे बताओ थर्ड का, सोच के बोलना, बिल्कुल भी गड़बड़ ना करना।
Infimum, बहुत बढ़िया, हाँ आप क्या समझ में आ गया ना, ठीक है, हाँ समझ में आ गया, बिल्कुल ठीक लिखो। Infimum क्या बताया तुमने?
Minus one.
माइनस वन, और Supremum क्या बताया? Supremum बताया ना जीरो। चेक करें, ये लाइन दिखा शुक्रो, माइनस वन यहाँ है, माइनस वन बाई टू किधर जाएगा? इस साइड में, इधर, इस साइड में, यहाँ आ गया माइनस वन बाई टू, इससे इस साइड में जाइए फिर आ जाएगा माइनस के वन बाई थ्री, ये ऐसे चलते जाएंगे, ऐसे चलते जाएंगे, ऐसे चलते जाएंगे, इधर को, सही है। जीरो किधर है? जीरो इधर है,
तो माइनस वन बाई टू राइट हैंड साइड में आना चाहिए था ना।
माइनस के वन बाई टू इधर आ जाएगा।
हाँ।
हाँ सर इधर ही आएगा माइनस
<laughs>
माइनस के ज़ीरो।
माइनस ज़ीरो माइनस बाई टू
हाँ सही बात है,
हम सर नोट करने लगे
जीरो यहाँ है, माइनस वन यहाँ है, तो माइनस वन बाई टू इधर जाएगा, ए, इधर, और माइनस के वन बाई थ्री और इधर जाएगा, माइनस के वन बाई थ्री, इसका मतलब ये इधर को बढ़ रहे हैं, इधर को, सही है, ठीक। लेकिन जीरो को क्रॉस नहीं करेंगे क्योंकि ये सारे नेगेटिव हैं और जीरो से इधर आते हैं पॉजिटिव। अब बताओ इसके राइट साइड में कौन कौन से एलिमेंट है? इधर, यहां Upper Bounds होंगे इस साइड में, इस साइड में है वन टू थ्री फोर फाइव, इस साइड के Upper Bounds है। सबसे छोटा Upper Bounds बताओ, इधर को चलो तो सबसे छोटा Upper Bounds जीरो है, तो इसका जो Supremum है वो जीरो है। तो तुमने यहाँ उल्टा बोला, नहीं Supremum तो सही बोला था, सही बोल दिया, सही बोल दिया, हाँ, सही बोल दिया था। अब Infimum की बात करें, अब इसके लेफ्ट साइड में देखो, लेफ्ट साइड ये है, तो इधर माइनस वन से इधर जितने भी लिखे हुए माइनस टू माइनस थ्री, ये सारे इसके Lower Bounds हैं और उनमें सबसे बड़ा माइनस वन है, सही है। तो इसका Infimum माइनस वन हुआ, Supremum जीरो हुआ। अब मुझे फोर्थ का चेक करके दिखा दो, करो, मैं बैठ गया आराम से, लो कोई देखो बच्चों, हम यहाँ पर कुछ तुक्के बता रहे हैं कि अगर कभी सेट के एलिमेंटों को तुम इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में सजा सकते हो, अरेंज कर सकते हो या दिए गए हो, तो तुम्हें ये काम करना। पहले ये देखिए कि अगर वो सेट इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, बढ़ते क्रम में है, तो इसका मतलब सबसे छोटा एलिमेंट उसका फर्स्ट टर्म होगा। अरे इंक्रीजिंग ऑर्डर में होगा तो इसका मतलब ये हुआ कि जो उसका Infimum आएगा वो पहला पद होगा, क्योंकि बाकी तो सब बढ़ रहे हैं। तो Infimum जो बैठेगा वो फर्स्ट टर्म बैठेगा, फर्स्ट टर्म। रट लेना इस बात को। चलो एक एग्जांपल लेता हूं, वैसे रफली रफली एग्जांपल लेता हूं। एस के अंदर है मान लो वन थ्री फोर, बताओ इसका Infimum कौन है? अरे पहला है, क्योंकि बढ़ रहे क्रम में।
समझ में आ गई? तो इसका Infimum वन है। तो याद रखना जब भी कोई सेट इंक्रीजिंग ऑर्डर में होता है उसका फर्स्ट टर्म उसका Infimum देता है, तो दिक्कत किसमें आएगी? इसके Supremum ढूँढने में दिक्कत आएगी। जैसे यहाँ तो Supremum बता दोगे तुम चार है, लेकिन ये इनफाइनाइट सेट हुआ तो जैसे ये वाला ऊपर कौन सा, कहाँ कहाँ इंक्रीजिंग वाले, ये इंक्रीजिंग वाले, ये इंक्रीजिंग वाले, तो इनमें Supremum ढूँढने में दिक्कत आ रही तुम्हें। तो Supremum के लिए क्या करना है तुम्हें, इसकी इनकी एनवी टर्म निकालनी और उसकी लिमिट लेनी, एनवी टर्म की लिमिट, और वो यदि फाइनाइट आती है, फाइनाइट आएगी, जो भी फाइनाइट नंबर आएगा वो Supremum है, और यदि वो इनफाइनाइट मिला तो समझ जाना उसका Supremum मिल नहीं सकता। इन्हें समझ में नहीं आई बात। अगर कोई सेट इंक्रीजिंग ऑर्डर में है तो उसका फर्स्ट टर्म हंड्रेड परसेंट Infimum है। Supremum ढूँढने के लिए तुम्हें क्या करना है, उसकी एनथवी टर्म बना लेनी है, अट्ठा का लिमिट ले देनी है। अगर वो फाइनाइट नंबर आया तो Supremum वही है, और यदि इनफाइनाइट आया तो फिर उसका Supremum नहीं मिलेगा। कहने का मतलब बाउंडेड अबव नहीं है। एक मैं एग्जांपल दे रहा हूँ इस बात को क्लियर करने के लिए, यहाँ ध्यान दीजिए। मैंने एक एग्जांपल दी, सिंपल सी एग्जांपल दे रहा हूँ मैं। मान लीजिए मैंने एस बराबर लिया one two three four dot dot, set of natural number, सब जानते हैं इसके बारे में। अच्छा, इसका पता ये, ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में डिक्रीजिंग ऑर्डर में है, ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, ये साफ क्लियर है। इसका एनवर्ट टर्म क्या बैठेगा, एन ही बैठेगा, एन तो बैठेगा, ठीक जी। तो मैंने क्या बताया, इसका तुम्हें Supremum देखना, Infimum देखना, तो इसका फर्स्ट टर्म लिख दो, फर्स्ट टर्म, तो इसका फर्स्ट टर्म केवल कितना है, वन है, तो इसका Infimum वन आएगा, चेक कर लेना चाहिए। अब तुम्हें इसका Supremum निकालना, तो Supremum के लिए इसके एनवे टर्म की लिमिट ले दो इन्फिनिटी पर, तो एन की लिमिट लोगे तो इन्फिनिटी बैठेगा, तो ये रियल नंबर नहीं आया जिसे हम बता सके कि हाँ भाई रियल नंबर तो होता है Supremum, तो वो रियल नंबर नहीं आया, मतलब एक फाइनाइट वैल्यू होनी चाहिए, तो रियल नंबर नहीं आया, तो इसका मतलब ये बाउंडेड अबव नहीं है, इसका Supremum मिलेगा ही नहीं। कहने का मतलब इसके Upper Bounds नहीं मिल रहे होंगे। तो देखो इसके Upper Bounds है ही नहीं कोई भी। समझ में आ गई बात तुम्हें? अब मैं दूसरी एग्जांपल देता हूँ। अगर मान लो तुम्हारे सामने ऐसी एग्जांपल आ जाती है जो ऊपर वाली लिखी हुई थी, उसकी बात कर रहा हूँ मैं।
Example minus n plus one upon n.
क्या थी बताइए रहा, क्या था उसमें? नहीं, एक एक बोलो, एक नंबर पहले, पहला क्या था?
Minus
Minus one,
Minus one by two.
minus one by two, one by three, dot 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 dot, बस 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 इतने बहुत हैं।
Minus one by three.
अब ये बताओ ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में है डिक्रीजिंग ऑर्डर में है? इंक्रीजिंग है, लिख दो बस, इंक्रीजिंग देखना तुम्हें, इंक्रीजिंग ये चेक कर लेना, ठीक है। अब बताओ इंक्रीजिंग क्या बताया, अगर तुम्हें Infimum निकालना तो फर्स्ट टर्म चेक कर लिख दो, Infimum ऑफ एस निकालना है तो फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म बैठेगी इसकी कितनी, माइनस वन। अब तुम्हें इसका Supremum निकालना तो इसका एन टर्म निकाल के दिखाओ क्या बैठेगा, माइनस में बैठेगा, ऊपर वन है नीचे वन है, फिर वन बाई टू, फिर वन बाई थ्री, तो कितना बैठ जाएगा बताओ, वन अपॉन एन बैठ जाएगा।
One upon
अब इसमें लिमिट ले दो तो कितनी आ जाएगी, जीरो। जीरो एक फाइनाइट एक रियल नंबर है, नहीं है, तो इसका Infimum Supremum जो आएगा वो जीरो आएगा। तुम्हें पता है ये सारे नेगेटिव में है, जीरो से तो ऊपर नहीं जाने के हैं, तो Supremum इसका जीरो है।
Yes sir.
क्वेश्चन कंप्लीट हो गया।
नहीं समझे? तो इस तरह तुम शॉर्टकट से ऐसे लिमिट सोल्व करने की जरूरत नहीं पड़ती ना ना। अरे ये तो मैंने इसीलिए लिखवा दिया जिससे कि तुम्हें याद रहे बाद में, ये तो यहीं देख लें। जैसे ये वाला क्वेश्चन है, तुमने अभी बताया इंक्रीजिंग में है, अरे तुमने ये क्वेश्चन क्या बताया था, इंक्रीजिंग में, इन्हें तो ये भी ना पता माइनस टू और माइनस के थ्री बाई टू, अरे इंक्रीजिंग में तो है, तो Supremum ढूंढना तुम्हें, इसकी ही लिमिट ले दो, तो एन की जगह infinity upon infinity indeterminate form, तो एन कॉमन ले लो ना, तो लिमिट क्या आएगी, माइनस वन आएगी, तो माइनस वन इसका Supremum आएगा। समझ गए? ये एलिमेंट कोई भी माइनस वन से ऊपर नहीं जाएगा, सारे माइनस वन के नीचे रहेंगे। चेक चेक,
सर ज़ीरो आएगा इसमें ज़ीरो आएगा सर क्योंकि अगर एन को कॉमन ले लेंगे तो वन अपॉन एन आ जाएगा ऊपर।
नहीं तो एन तो कट जाएगा ना,
नहीं सर क्या कैंसिल होने के बाद एन कॉमन लेंगे तो होगा Supremum ज़ीरो आएगा। Supremum ज़ीरो ही आ जाएगा।
जीरो क्यों आएगा?
सर अगर हम ऊपर से एन को न्यूमरेटर में से कॉमन लेंगे तो वन प्लस वन अपॉन एन ही हो जाएगा।
हाँ हाँ, तो वन अपॉन एन की जगह एन की जगह इन्फिनिटी आ गया, वन अपॉन इन्फिनिटी जीरो हो गया, तो पहला वाला तो वन बचा ना।
हाँ सर फिर सर उससे तो ज़ीरो आ रही थी फिर ज़ीरो है।
पर एक मिनट, एक मिनट, कोई बात नहीं है, ए, एक मिनट को हम इसे दिखाते हैं तभी चलेगा पता, तुम्हें विश्वास नहीं हो रहा। पहले लिमिट की बात करना, चलो एक मिनट। अगर कोई तुमसे कहता है लिमिट निकालिए एन टेंड्स टू इन्फिनिटी पर minus n plus one upon n की, हम सीधा एन की जगह इन्फिनिटी भरेंगे तो इनडिटरमिनेट फॉर्म बनेगी। उसके लिए हमने या तो हॉस्पिटल रूल लगाएँगे, एन के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर लेंगे, या ऊपर से कॉमन ले लेंगे, तो one plus one by n, नीचे से एन ये कट गया। अब एन की जगह इन्फिनिटी ही तो रखोगे तुम इसमें, तो पहला तो वन बचा ना, और वन अपॉन इन्फिनिटी क्या हो जाएगा जीरो, तो माइनस वन तो बचेगी। अब तुम वैसे चेक कर लो, ए ये रहा, बताओ माइनस टू ये रहा, माइनस टू यहाँ है, माइनस टू यहाँ है, माइनस के थ्री बाई टू, तुम इंक्रीजिंग ऑर्डर में कह रहे हो तो माइनस के थ्री बाई टू इधर जाएगा, फिर माइनस के फोर बाई थ्री इधर जाएगा, ए इधर ये जाएगा फोर बाई थ्री। ये हम कह रहे हैं कि ये वैल्यू यहाँ माइनस वन है, ये माइनस वन से ऊपर नहीं जाने के, चेक करके देख लो जाए तुम, माइनस के four by five by four ये इधर ही रहेगा, उधर नहीं जाने का। रख के देख लो, जो भी वैल्यू रखनी तुम्हें सोल्व कर लो। अभी समझ में नहीं आया तुम्हें जो है, ठीक जी। अब इसका Infimum कौन होगा, जब ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में है तो इसका जो फर्स्ट टर्म है वही इसका Infimum है। तो इस तरह से तुम बड़े आराम से चेक कर सकते हो। मैं एक एग्जांपल और बोलूं, जब तुमने यहाँ पर बात छेड़ी है तो एक मिनट के लिए, अगर मान लो कोई सेट डिक्रीजिंग ऑर्डर में होगा तो फिर क्या होगा, ये तो मैंने बताया इंक्रीजिंग के लिए, अब क्या उल्टा हो जाएगा। अगर डिक्रीजिंग में होगा तो फर्स्ट टर्म उसका Supremum देगा, और उसका Infimum निकालने के लिए फिर तुम्हें लिमिट निकालनी पड़ेगी, क्योंकि जब कोई चीज घटती है तो उसकी सबसे बड़ी वैल्यू पता होती है हमें, समझ हो तुम। तो यहाँ पर मैंने ये तुक्का बना रखा, नोट नंबर टू बता रहा हूँ मैं यहाँ पर, कि अगर एस क्या हो रहा है, अगर एस डिक्रीजिंग है और तुम्हें उसका कभी Supremum देखना हो तो जो उसकी फर्स्ट टर्म आएगी, फर्स्ट टर्म वो ही उसका Supremum बैठेगा। और दिक्कत आएगी उसके Infimum में, क्योंकि वे घट रहे होंगे, तो देखना कि लास्ट कहां हो रहा, तो फिर उसकी लिमिट निकाल देना एन टेंड्स टू इंफिनिटी पे उसके एनवे टर्म की, बस इतना कर देना। फाइनाइट आई तो वही नंबर उसका Infimum है, इनफाइनाइट आई तो उसका Infimum नहीं मिल पाएगा। एग्जाम्पल देते हैं एक, अभी मैंने करवाई थोड़ी देर पहले एक एग्जाम्पल, एस बराबर one, one by two, one by three, one by four, बताइए इसके सारे एलिमेंट घट रहे हैं नहीं घट रहे? सबसे बड़ा कौन है? वन है, फिर वन बाई टू इधर है, फिर वन बाई थ्री इधर आएगा, नहीं हो रहा, तो सबसे बड़ा वन है तो वन ही इसका Supremum है। तो इसका कोई पूछने लगा Supremum कौन है, इसका Supremum फर्स्ट टर्म है, वन है। Infimum की दिक्कत है तो कोई बात नहीं, लिमिट ले तो नहीं सोच पाए तुम, तो लिमिट लोगे तो वन बाई एन की लिमिट क्या आएगी, जीरो, तो जीरो सही है, इधर नहीं जाएंगे। आगे बात समझ में? ठीक जी, बस इतना शॉर्टकट है। ये ज्यादातर जितने भी क्वेश्चन होते हैं मुश्किल वाले, वो ज्यादातर इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में ही देता है वो क्वेश्चनों को, और उनका तरीका यही है शॉर्टकट में करने का, एक मिनट में करने का, कि लिमिट ले करिए उनको जो है, तो जल्दी से तुम Supremum Infimum बता सकते हो। ठीक है बच्चों ने करके देखिए।